अमेरिका ने रूस पर लगाया एक और प्रतिबंध अमेरिका ने मंगलवार को रूस से सभी तेल और गैस आयात पर प्रतिबंध लगा दिया राश्टपती जो बाइडन ने एक ट्विटर पोस्ट में यह बात कही उन्होंने ट्वीट किया आज मैं घूर्षणा कर रहा हूँ कि संयुक्त राज अमेरिका रूस की अर्थववस्था की मुख्य धमनी को निशाने पर ले रहा है हम रूसी तेल और गैस के सभी आयातों पर प्रतिबंध लगा रहे हैं रूस से आयात पर प्रतिबंध लगाने के कदम को युद्गरस्त यूक्रेन के समर्थन के रूप में देखा जा रहा है बाइडन ने एक अने ट्वीट में कहा कि अमेरिकियों ने यूक्रेन के लोगों का समर्थन करने के लिए रैली की है और यह सपष्ट किया है कि डेश रूसी राष्ट पती व्लाद इमिर पुतिन के युद्ध को सबसिटी देने का आधार नहीं मानेगा बाइडन ने कहा पुतिन का युद्ध पहले से ही अमेरिकी परिवारों को दुखसान पहुंचा रहा है और इससे हर चीज पर लागत और बढ़ जाएगी इसलिए मैं अपने हाँ पुतिन की बढ़ाई कीमतों को कम करने के लिए हर संभव कदम उठाऊँगा अमेरिका पहले ही अपने और सहयोगियों के रणनितिक पेटोलियम भंडा से 6 करोड बैरल टेल की सामूहिक रिहाई की घोशना कर चुका है आधार रणनितिक भंडार अमेरिका से आएगा बाइडन ने कहा हम वैश्विक उर्जा की एक विश्वस्निया आपूर्टी सुनिश्चित करने के लिए कदम उठा रहे हैं और हम अमेरिकी परिवारों वव्यवसारों की सुरक्षा के लिए अपने निप्टान में हर उपकरण के साथ काम करते रहेंगे